तो चलो दोस्तों अब क्वेश्चन नंबर सिक्स करते हैं। इस ट्राइंगल में हम लोग यहाँ पे इस डायग्राम इस सम में हम लोग को बोला है कि A B equals to A C. Okay, तो हमारे पास एक ट्राइंगल है, ट्राइंगल ए बी सी, ठीक है। इसमें ए बी इक्वल है ए सी को, मतलब एंगल बी इक्वल हुआ एंगल सी को, ठीक है। ये तो समझ में आता ही है, किसी भी ट्राइंगल में दो साइड इक्वल तो दो एंगल भी इक्वल। हमें प्रूफ करना है कि बी ओ सी इक्वल है ए सी डी को। बी ओ सी कौन सी वाली एंगल है देख लो, ठीक है, ये बी ओ सी एंगल है, ये ये वाली जो एंगल है बी ओ सी, ये angle, angle B O C equal है एंगल ए सी डी के, ठीक है, ये दोनों एंगल्स इक्वल है। ये मुझे प्रूव करना है, मुझे किसी तरह से ये दोनों एंगल्स को इक्वल प्रूव करना है। चलो चालू करते हैं, दोनों एंगल्स को इक्वल प्रूव करना है। कैसे करेंगे बाद में की बात है, पहले छोटे छोटे स्टेप्स लेते हैं, आप ही अच्छा लगेगा। कम सम बहुत ज़्यादा ईजी है, ज़्यादा खतरनाक नहीं है। चलो देखते हैं। चलो पहले बड़े ट्रायंगल की बात कर लेते हैं। In triangle A B C, ठीक है, एंगल यहाँ पे जो एंगल बी है वो, सॉरी, इस, इस ट्रायंगल में ए बी इक्वल है ए सी के, ऐसा क्वेश्चन में गिवन है। तो अगर A B equals to A C है तो हम लिख सकते हैं कि angle A B C equal होगा एंगल ए सी बी के, ठीक है, ये दोनों इक्वल होंगे। क्यों ये दोनों इक्वल होंगे? आ, क्योंकि आइसोसेलेस ट्रायंगल थियरम है दोस्तों, किसी भी ट्रायंगल में आ, दो साइड इक्वल है तो दो एंगल्स भी इक्वल ही होंगी, तो ये एंगल और ये एंगल इक्वल है। चलो इसको मैं रख देता हूँ साइड में, ये तो मैं हमेशा ही काम आता है मुझे, तो इसको इक्वेशन वन बोल के साइड में रख देता हूँ। अब मुझे ना बी ओ सी लाना है, मुझे यहाँ पे बी ओ सी चाहिए, तो बी ओ सी तो इस ट्रायंगल का एंगल है, तो चलो ये ट्रायंगल की बात करते हैं। क्या ये वाला ट्रायंगल एक, आ, ये क्या ये ट्रायंगल आइसोसेलेस ट्रायंगल है? बिल्कुल नहीं। तो ये ट्रायंगल के बारे में क्या बात करें, अब ट्रायंगल आइसोसेलेस नहीं है, एक नॉर्मल सा ट्रायंगल है, तो हम उसमें एंगल सम प्रॉपर्टी तो लगा सकते हैं। तो चलो हमारा सेकेंड इंपॉर्टेंट स्टेप होगा कि यहाँ पे मैं लिखूंगा इन ट्रायंगल बी ओ सी तीनों एंगल मिला के 180, इतना लिख देते हैं। चलो तो मैं लिखूंगा angle O B C plus angle O C B plus angle B O C, ये तीनों एंगल्स मिला के 180 होंगे, ठीक है। अब क्वेश्चन को ध्यान से देखो, ऐसी डायग्राम में कुछ चीज़ें हैं जो हमने यूज़ ही नहीं करी, ना समझी। डायग्राम में चीज़ें देखो, देखो डायग्राम में एंगल बी पे ये ऐसा इक्वल मार्किंग दिया हुआ है, इसका मतलब ये है कि जो ओ बी है, ये जो लाइन है ओ बी, ये एंगल बी को बाइसेक्ट कर रही है। यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि ये वाली एंगल और ये वाली एंगल इक्वल है, मतलब ओ बी जो है बाइसेक्ट कर रहा है, एंगल बाइसेक्टर है, ओ बी जो है एंगल बाइसेक्टर है एंगल बी का, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पे भी ऐसा इक्वल मार्किंग दिया हुआ है, मतलब ये दोनों एंगल्स इक्वल है, मतलब ओ सी जो है वो एंगल बाइसेक्टर है। ये क्वेश्चन में डायग्राम में क्लियरली दिख रहा है, क्वेश्चन में नहीं लिखा बट डायग्राम में तो दिया हुआ है, diagram itself is a part of a question, right. तो ये दिया हुआ है।
क्या दिया हुआ है? ओ बी एंगल बाइसेक्टर है, ओ सी एंगल बाइसेक्टर है। कहने का मतलब ये ऊपर वाली और नीचे वाली एंगल्स इक्वल है, ये भी ऊपर वाली और नीचे वाली एंगल इक्वल है, ये दिया हुआ है। चलो यहाँ पे मुझे क्या दिख रहा है? ओ बी सी दिख रहा है। ध्यान से देखो ओ बी सी एंगल को, ये रही तुम्हारी ओ बी सी एंगल, ये जो तुम्हारी ओ बी सी एंगल है, ध्यान से देखो ये जो तुम्हारी ओ बी सी एंगल है, इसके बारे में क्या कह सकते हैं सर? ये जो ओ बी सी है ये नीचे वाली एंगल ऊपर वाली, अ, से इक्वल है, एक तो ये कह सकते हैं। दूसरा मैं बता बोल सकता हूँ क्या कि ओ बी सी जो है, ध्यान से सुनना, ये ओ बी सी को मैं हाफ ऑफ एंगल बी बोल सकता हूँ। क्या ये छोटा सा ओ बी सी हाफ है, आधा है एंगल बी का? अगर एंगल बी हंड्रेड है तो क्या ये फिफ्टी है? हाँ यार ये तो बात सही है। तो जो ये फिफ्टी है ये हंड्रेड का हाफ ही है ना, जो फिफ्टी है वो हंड्रेड का हाफ है। इसका मतलब ये जो छोटू एंगल है, ये हमारी जो छोटी सी एंगल है, ये बड़े वाले एंगल की हाफ है। तो मैं यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे मैं ओ बी सी की जगह पे मैं लिखूंगा हाफ ऑफ एंगल ए बी सी। जो ओ बी सी छोटी एंगल है वो हाफ है। क्यों हाफ है? क्योंकि ओ बी बाइसेक्टर है ना, इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हुआ तो आधा तो कहेंगे ही, ठीक है। Plus O C B, O C B भी हाफ है दोस्तों, ओ सी बी हाफ है। किसका हाफ है? ओ सी बी किसका हाफ है? सोचो, ये जो एंगल ओ सी बी है, इतनी सी एंगल, ये वाली एंगल किसकी हाफ है? ये वाली एंगल पूरे सी की हाफ है। तो मैं लिखता हूँ कि it is half of, it is half of angle A, angle A C B plus B O C equals to one eighty, इतना कर दिया। अब इन दोनों में से, अ, ठीक है, अब ये देखो हाफ तो सेम रहने दो। क्या हमने ए बी सी को ए सी बी को इक्वल बोल दिया? क्या ए बी सी और ए सी बी इक्वल है? हाँ यार, ये पूरी एंगल बी जो है, ये जो पूरी एंगल बी है और ये पूरी एंगल सी है, ये तो सेम इक्वल है। तो मैं इस ए बी सी की जगह पे, इस ए बी सी की जगह पे मैं अब लिखने वाला हूँ ए सी बी। आई बात समझ में? बस ये चे-, छोटा सा चेंज करूँगा, ठीक है। तो बाकी सब तो सेम रख रहा हूँ, A C B plus B O C equals to one eighty. अब आप बताओ half A B A C B और हाफ ए सी बी क्या होता है? Half A C B plus half A C B क्या होता है? Half A C B half A C B पूरा ए सी बी। तो यहाँ पे सिंपल मैथमेटिक्स से अपने को मालूम पड़ रहा है कि ये दोनों, ये दोनों मिला के फुल एंगल ए सी बी हो जाएंगे। हाफ ए सी बी और हाफ ए सी बी मतलब पूरा ए सी बी, ठीक है, हाफ ए सी बी मतलब, तो ये हो गया पूरा एंगल ए सी बी प्लस यहाँ पे आया angle B O C equals to one eighty. चलो कुछ तो आ गया, ठीक है। वैसे हमें ये प्रूफ नहीं करना था, बट यहाँ पे मुझे कुछ तो मिला है, ठीक है, ध्यान से देखना, ये मुझे मिल गया है। तो इसको थोड़ा हाईलाइट करता हूँ क्योंकि इसका बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है तुम्हारे टू प्रूफ में। तो ये आपको पता चल गया कि ये एंगल्स मिला के 180 है। कौन से क्या मिला अपने को, हम लोग को मिला ये जो ए सी बी एंगल है, ये रेड वाली, देखो ये वाली एंगल, और ये जो छोटी एंगल है ये वाली, ये दोनों मिला के 180 है, ऐसा लिख, ऐसा पता चला। अब हमें ये तो प्रूफ नहीं करना था, हमें तो कुछ और ही प्रूफ करना है, बट इतना ठीक है, ये तो बात समझ में आ गई। अब, अब ये कैसे प्रूफ होगा ध्यान देना। अब एक फाइनल स्टेप, लास्ट स्टेप बचा हुआ है। आप क्या करो, इस ए सी बी पे फोकस करो। ये देखो, ये ए सी बी के बारे में और क्या कह सकते हो सोचो, ये एंगल ए सी बी के बारे में क्या सकते हो। आपको ए सी बी में इंटरेस्ट नहीं, आपको ये ब्लू वाली में इंटरेस्ट है, ठीक है। तो ए सी बी और ब्लू में कुछ इन-, अ, कुछ रिलेशन है क्या? ये एंगल और ये ब्लू वाली एंगल में कोई रिलेशन है? हाँ यार, ये तो लीनियर पेयर बना रहा है। तो चलो लिखते हैं, चलो लिखते हैं। मैं लिखने वाला हूँ कि एंगल ए सी बी जो है वो एंगल ए सी डी के साथ, इन दोनों का जो सम है वो 180 है। अरे बाप रे, ये कहाँ से आया? ये कहाँ से आया? लीनियर पेयर से। मुझे पता है कि ये लोग लीनियर पेयर बना रहे हैं, आई बात समझ में? ये लीनियर पेयर बना रहे हैं, इसलिए ये 180 है, इन दोनों का सम 180 है। तो चलो ध्यान से देख लो यहाँ पे क्या मिला हमें। ये पता चला कि ए सी बी और ए सी डी 180 बना रहे हैं, राइट। हमें इक्वेशन, अ, 2 में क्या पता चला? इक्वेशन 2 में ये पता चला कि जो ए सी बी है, ये वाली जो एंगल है, ये वाली, इसके साथ 180 बना रही है। और अभी भी इक्वेशन 3 में क्या पता चला? इक्वेशन 3 में क्या पता चला? इक्वेशन 3 में ये पता चला दोस्तों, इक्वेशन ये पता चला कि ये वाली एंगल सेम, सेम हमारी जो ए सी बी एंगल है, ये वाली, ये वाली, इसके साथ भी 180 बना रही है, राइट। तो इक्वेशन, अ, 2 और इक्वेशन 3 को ध्यान से देखो दोस्तों, क्या हम लोग कह सकते हैं फ्रॉम इक्वेशन 2 एंड 3, देखो ये भी सेम है, ये भी सेम है, तो ऑब्वियसली ये दोनों भी सेम होंगे ही होंगे, राइट। क्योंकि इन दोनों इक्वेशंस का राइट हैंड साइड सेम है तो लेफ्ट हैंड साइड भी इक्वल होना चाहिए। तो मैं लिखूंगा फ्रॉम इक्वेशन 2 एंड 3, इन दोनों इक्वेशन से मुझे ये पता चल रहा है कि इनके राइट हैंड साइड इक्वल है तो लेफ्ट हैंड साइड भी इक्वल होंगे, मतलब A C B plus B O C, ये देखो ये लेफ्ट हैंड साइड ये वाला is equal to, equal to ये वाला, ठीक है, क्योंकि दोनों इक्वेशंस में हम लोग को बोला गया कि दोनों इक्वेशंस का राइट हैंड साइड इक्वल है, तो कोई भी दो इक्वेशन का राइट हैंड साइड इक्वल होता है तो लेफ्ट साइड भी इक्वल होता है, तो मैंने लेफ्ट साइड इक्वल कर दिया। अब आपको दिख रहा है A C B, A C B cancel हो गया और बी ओ सी इक्वल आ गया ए सी डी के, और यही तो प्रूफ करना था दोस्तों।
यही हमें प्रूफ करना था। देखो दोस्तों कैसे किया अपन ने, बहुत ही आसान था बट ठीक है, एक बार ध्यान से देखना पड़ेगा, ऐसे ही नहीं होता है। ठीक है दोस्तों, अ, कोई डाउट है क्या? देखो आई होप इतना क्लियर है। पहले क्या किया, पूरे सम को रिपीट करता हूँ, पूरे सम को रिपीट करता हूँ। देखो पहले हमने बोला ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है तो दो एंगल्स इक्वल, ये देखो इक्वेशन नंबर वन। फिर हम क्या किया, हमने ये छोटे ट्रायंगल में आके एंगल सम प्रॉपर्टी लगाया, ये देखो एंगल सम प्रॉपर्टी लगाया। इसमें यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट खेल खेल लिया हमने। यहाँ पे क्या करा, हमने बोला O B bisects angle B और O C bisects angle C. O B जो है बी एंगल बी का बाइसेक्टर है, तो ओ बी सी जो है वो हाफ हुआ बी का, राइट। ये जो ओ बी सी एंगल है वो, वो हाफ हो गई, वो हाफ हो गई ए बी सी की। तो इसको मैंने लिखा कि भैया तुम आधे हो ए बी सी के, और इसको भी लिखा तुम भी आधे हो एंगल सी के। तो वही लिखा कि तुम आधे हो बी के, तुम आधे हो सी के। लेकिन हमें तो पता है बी और सी तो सेम ही है, है कि नहीं। तो नेक्स्ट स्टेप पे ये लिखा, और यहाँ पे हाफ ए सी बी और हाफ ए सी बी होता है full A C B, common sense है, half A C B half A C B पूरा ए सी बी। तो A C B plus B O C one eighty आया। तो मुझे पता है कि ये वाली एंगल, देखो ध्यान से, ये वाली जो एंगल है, ये एंगल सी जो है, एंगल सी जो है इस एंगल ओ के साथ 180 बना रही है, और एंगल सी जो है इसके साथ भी 180 बना रही है, राइट। ये वन है, ये टू है, ये थ्री है। वन और टू मिलके 180 बना रही हैं, और वन और थ्री मिलके भी 180 बना रहे हैं। तो सीधा सीधा है कि टू और थ्री इक्वल होंगे होंगे, मतलब ये और ये इक्वल होगा ही होगा, ठीक है। तो हमने क्या किया, दोनों इक्वेशंस के राइट हैंड साइड इक्वल थे तो दोनों के लेफ्ट हैंड साइड को इक्वल कर लिया और हो गया सम, ठीक है। वेल, ये सम तो हो गया दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, अब करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। चलो।